Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपसे b-ed entrance exam के कॉमर्स के प्रैक्टिस सेट की। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक चिट्ठा बनाने का क्या उद्देश्य होता है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। व्यापार की वित्तीय स्थिति का ज्ञान, व्यापार की रोकड़ का ज्ञान, अंतिम रहते का ज्ञान है और उपरोक्त में सभी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, व्यापार की वित्तीय स्थिति का ज्ञान करना। यानी कि जो फाइनल अकाउंट या फिर हमारा आर्थिक चिट्ठा होता है, इसको बैलेंस शीट भी बोलते हैं, ये इसका मेन काम होता है हमारे व्यापार की जो भी पोजीशन है, चाहे वो लॉस में जा रही है या अच्छी ग्रोथ कर रही है, उन सब की पूरी इन्फॉर्मेशन हमें इसके थ्रू मिल जाती है। तो इसको वित्तीय स्थिति का ज्ञान ये हमें देता है, इसको स्थिति विवरण भी बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, स्थायी संपत्ति का दूसरा नाम क्या है? चालू संपत्ति, नाशवान संपत्ति, अचल संपत्ति या ये सभी। तो फ्रेंड्स, इसका यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अचल संपत्ति। स्थायी संपत्ति को अचल संपत्ति भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, संपत्तियां कितने प्रकार की होती हैं? आठ, दस, पाँच या तीन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर हम बात करें संपत्तियों की, तो मुझे क्वेश्चन ही थोड़ा सही नहीं लगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप देखिए, अगर हम संपत्ति की बात करें तो किसके हमें रेफरेंस में हमें बताना होगा। यहाँ पे इन्हों, इनको ये मेंशन करना चाहिए था कि बैलेंस शीट के रेफरेंस में या लिक्विडिटी के रेफरेंस में हमें किस तरह से बताना है। अगर मेरे अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊं तो फ्रेंड्स, संपत्तियां अगर हम बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग बात करें तो दो तरह की भी होती हैं, तीन तरह की भी होती हैं। ये डिपेंड करता है कंपनी किस तरह से उसका ट्रीटमेंट कर रही है। कई कंपनियां दो तरह से ट्रीटमेंट करती हैं। बैलेंस शीट में आपने देखा होगा fix assets and current assets. ठीक है, तो ये दो तरह की हो गई। कई बैलेंस शीट में तीन तरह से मेंशन किया जाता है, fix assets, current assets and liquid assets. तो यहाँ पे आप तीन देख लीजिए, क्योंकि दो का ऑप्शन है नहीं। और अगर आपको इसके बारे में थोड़ी और इन्फॉर्मेशन है, आप इसके बारे में जानते हैं कुछ और, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तीन हो गई, फिक्स असेट्स, फ्लोटिंग असेट्स जिसको हम करंट असेट भी बोलते हैं, या फिर लिक्विड असेट्स। तीसरी हो गई लिक्विड असेट। ठीक है, तो तीन हो गए यहाँ पे इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, अप्रत्यक्ष व्यय को लाभानी खाते में कहाँ दर्शाया जाता है? डेबिट, क्रेडिट कहीं नहीं दर्शाया जाता, आर्थिक चिट्ठी में दर्शाया जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अप्रत्यक्ष व्यय की बात की जा रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे व्यय के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो देखिए ये हमें डेबिट में दिखाया जाएगा, ऑप्शन ए राइट है।
नेक्स्ट है, तुलना पत्र किसे कहते हैं? संपत्तियों को, दायित्वों को, आर्थिक चिट्ठे को, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे देखिए राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, आर्थिक चिट्ठे को, क्योंकि आर्थिक चिट्ठे के थ्रू हमें फाइनेंशियल पोजीशन पता चलती है और ये हमें एक तरह से हमें कंपैरिजन में हेल्प करता है, इसलिए इसको तुलना पत्र भी बोला जाता है। नेक्स्ट है, साझेदारी अधिनियम के अंतर्गत आर्थिक चिट्ठे के किस क्रम को मान्यता दी गई है? तरलता को, स्थायित्व को, ए व बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर बात करें तो साझेदारी अंतर्गत में आर्थिक चिट्ठे की स्थायित्व क्रम को मान्यता दी गई, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आर्थिक चिट्ठा किसकी भांति होता है? खाता, विवरण पत्र, ए व बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आर्थिक चिट्ठा जो होता है वो हमारा अकाउंट नहीं होता है, वो एक स्टेटमेंट होता है, विवरण पत्र। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्यापार के संचालन में प्रतिवर्ष स्थायी तौर पर प्रयोग करने के लिए खरीदी जाने वाली संपत्ति है। स्थायी, चल, क्षयवान या संभाव्य। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, स्थायी। व्यापार के संचालन में प्रतिवर्ष स्थायी तौर पर प्रयोग में खरीदी गई संपत्ति को स्थायी संपत्ति या फिर फिक्स असेट्स कहा जाता है और ये हमें लॉन्ग टाइम तक हमें बेनिफिट करती है। बेचने के विचार से खरीदी जाने वाली या कुछ समय पश्चात नकद के रूप में बदल दी जाने वाली संपत्ति कहलाती है। अस्थायी या चालू, अचल, क्षयवान या नाशवान। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ए, अस्थायी या चालू संपत्ति। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में दे रखा है बचन, बचने के विचार से खरीदी जाने वाली, ठीक है, सॉरी बेचने के विचार से खरीदी जाने वाली। अब हम उसको कुछ समय पश्चात नगद में, यानी कि जो, जो हमारे नकदी या फिर जिसको हम लिक्विड बोलते हैं, लिक्विडिटी में जल्द से जल्द ट्रांसफर हो जाए वो हमारी चालू यानी करंट असेट्स कहलाती है। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे देधन जो निकट भविष्य में नहीं बल्कि दीर्घकाल में व्यापार की समाप्ति पर चुकाने होते हैं क्या कहलाते हैं? यानी कि ऐसे पेमेंट्स जो कि हमें या तो जो हमारी बिजनेस क्लोज किया जाएगा तब, या आगे कभी हमें बहुत टाइम बाद उसको पे करना होगा, वो बचत हमारे क्या कहलाते हैं, वो खर्चे। अल्पकालीन दायित्व, संभाव्य, स्थायी दायित्व या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, स्थायी दायित्व। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है।
स्थिति विवरण का दूसरा नाम क्या है? ये आपको मैंने बताया था अभी, इससे पहले क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया था। ऑप्शंस हैं व्यापार खाता, आर्थिक चिट्ठा, लाभानी खाता या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर होगा बी, आर्थिक चिट्ठा। नेक्स्ट है, दायित्व कितने प्रकार के होते हैं? दो, तीन, चार या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा बी, दायित्व हमारे तीन तरह के होते हैं। अब वो कौन-कौन से दायित्व हैं वो आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताने हैं, ये आपको पता होने चाहिए हम किस दायित्व की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है, अस्थायी दायित्व कहलाते हैं। चालू या अल्पकालीन दायित्व, स्थायी दायित्व, संभाव्य दायित्व या उपरोक्त में से उपरोक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम यहाँ पे बात करें अस्थायी दायित्व की तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वो हमारे चालू या अल्पकालीन यानी कि शॉर्ट पीरियड के होते हैं। ये एक साल से कम के करंट लायबिलिटीज भी इनको बोला जाता है। ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट है, किसी विशेष घटना के घटित होने पर दी जाने वाली राशि क्या कहलाती है? चालू दायित्व, संभाव्य दायित्व, स्थायी दायित्व या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात की जा रही है किसी विशेष घटना पे दी जाने वाली, तो वो कहलाती है संभाव्य, क्योंकि अभी हमें नहीं पता कि वो घटित होगी या नहीं, लेकिन अगर वो घट जाती है घटना तो हमें देना होगा, तो वो संभाव्य यानी हो सकता है, तो वो हमारा संभाव्य दायित्व कहलाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, समय व्यतीत होने के साथ साथ मूल्य कम होने वाली संपत्ति क्या कहलाती है? चालू संपत्ति, क्षयशील या नाशवान संपत्ति, तरल संपत्ति या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, जब समय व्यतीत होता है तो संपत्ति के मूल्य में कमी आ जाती है, वो उसका जो यूज पर्पस होता है, उसकी जो कैपेसिटी होती है काम करने की, वो भी कम हो जाती है, ठीक है। तो उसको हम क्षयशील या फिर नाशवान संपत्ति बोलते हैं। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है, जिन संपत्तियों का भौतिक अस्तित्व होता है परंतु छुई व देखी नहीं जा सकती वह क्या कहलाती हैं? अमूर्त संपत्ति, संभाव्य संपत्ति, मूर्त संपत्ति या फिर तरल संपत्ति। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, मूर्त संपत्ति, क्योंकि इसका भौतिक अस्तित्व होता है और इन्हें छुआ भी जा सकता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। अल्पकाल में या शीघ्र ही भविष्य में चुकाने वाले दायित्व क्या कहलाते हैं? अल्पकालीन दायित्व, चालू दायित्व, अस्थायी दायित्व या फिर ये सभी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनको अल्पकालीन दायित्व भी बोलते हैं, चालू यानी करंट लायबिलिटीज, अस्थायी दायित्व भी बोलते हैं। तो ये सारे ही नाम इसके हैं, ऑप्शन डी राइट आंसर है।
नेक्स्ट है, आर्थिक चिट्ठे के क्रम हैं, तरलता के क्रम में, स्थायित्व के क्रम में, ए व बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर है सी, ए व बी दोनों। आर्थिक चिट्ठे तरलता के क्रम में भी लिखे जाते हैं और स्थायित्व के क्रम में भी लिखे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, जिस संपत्ति का कोई भौतिक अस्तित्व नहीं होता वह जिसे देखा या छुआ नहीं जा सकता वो क्या कहलाती है? अमूर्त, मूर्त, तरल या चालू। तो देखिए इसका राइट आंसर यहाँ पे इसमें लिखा है भौतिक अस्तित्व नहीं होता, ठीक है, और ना ही जिसे छुआ जा सकता है। और इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, यानी कि इससे पहले हमने पढ़ा था कि उसका भौतिक अस्तित्व होता है और उसको छुआ जा सकता है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और फ्रेंड्स अभी हमने ऊपर आपसे डिस्कस किया था, ऑप्शन नंबर यहाँ पर होगा सी, मूर्त संपत्ति होगा। अमूर्त, आई थिंक मैंने अमूर्त लगवाया था इसका निशान, मुझे अभी ठीक से याद नहीं है, लेकिन अगर इसका मैंने अमूर्त लगवाया था तो इसका आंसर मूर्त होगा, ठीक है, उसको मूर्त संपत्ति कहा जाता है, ठीक है। तो आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर जिसका कोई अस्तित्व नहीं होता उसको अमूर्त संपत्ति बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन हमें दे रखा है, यदि प्रारंभिक पूंजी एक लाख बीस हजार आहरण दस हजार, वर्ष में लगाई गई अतिरिक्त पूंजी बीस हजार व अंतिम पूंजी एक लाख अस्सी हजार हो तो लाभ या हानि की गणना कीजिए, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप अगर स्टेटमेंट बनाएं तो ओपनिंग बैलेंस आपको लिखना होगा यहाँ पर कितना, एक लाख बीस हजार, उसमें से ओपनिंग बैलेंस में से आपको ड्राइंग्स माइनस करनी होगी कितनी, दस हजार की, सुपर कैपिटल आपको प्लस करनी होगी बीस हजार की, टोटल आपका बाहर कितना निकल कर आएगा एक लाख तीस हजार, ठीक है। अब यहाँ पर आपका कितना है, बाय क्लोजिंग स्टॉक लिखेंगे, क्लोजिंग आपकी पूंजी कितनी है एक लाख अस्सी हजार, ठीक है, क्लोजिंग कैपिटल। अब एक लाख अस्सी हजार में से एक लाख जब तीस हजार माइनस करेंगे तो आपका रिमेनिंग कितना निकल कर आएगा, पचास हजार, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉफिट आपका कितना निकल कर आएगा, पचास हजार। देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर है पचास हजार। तो आई होप आपको ये क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। किसी भी तरह के कोई भी डाउट हो तो आप ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ 46 और 49 नंबर का क्वेश्चन आप करेक्ट कर लीजिएगा अगर उसमें मिस्टेक हुई है मुझसे तो। और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स या शेयर कीजिए, और आप मुझे मेरे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।